Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, reasoning mentor at abhimanu IAS, and today in this session that is अभ्यास 2.0, इसका रीजनिंग का जो सेशन है that is for Haryana civil services 2024। तो इस सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे Miscellaneous Topics जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किए थे, उसके, उसके अलावा जो टॉपिक्स हैं, उसके अलावा जो क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, उन क्वेश्चंस को इसमें इंक्लूड किया गया है जिनका जो है हम एक कंप्लीट वीडियो बनाने के जगह उनके कॉन्सेप्ट के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, तो सेशन को शुरू करते हैं। जैसे कि आपका ये जो Miscellaneous Topics का ये सेकंड पार्ट है, ठीक है, प्रीवियस पार्ट को भी गो थ्रू कर लेना, उसमें भी मैंने कुछ कॉन्सेप्ट को इंक्लूड किया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि HCS Prelims का जो ये फास्ट ट्रैक बैच है दैट इज़ अभ्यास 2.0, ये आपका 75 डेज़ का कोर्स है जिसमें कि जिसको आप अवेल कर सकते हैं फॉर 35,000 रुपीज़। और इसमें आपको abhimanu जो कि नंबर 1 इंस्टीट्यूट है फॉर HCS preparation, ये 41 प्लस सिलेक्शन दे चुका है 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन हो चुकी है हमा-, हमारी 2022 में। ठीक है, इसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं, इसमें आपको offline class, online class, C set, C set classes, PDF notes, test series and mentorship, ये सभी चीज़ें इसमें इंक्लूड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि one evening while returning from college 8 friends A B C D E F G H went to a rooftop restaurant. Rooftop restaurant पे जाते हैं, they sat around a rectangular table parallel to each other, एक दूसरे के पैरेलल है। इस तरह से दो लाइंस हम यहाँ पे कर लेते हैं, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे इस तरह से कितने पर्सन है इसमें है 8 पर्सन, तो हम इस तरह से कर लेते हैं कि दो लाइंस में है, कुछ ऊपर देख रहे हैं कुछ नीचे देख रहे हैं। ठीक है, तो इसके लिए क्योंकि इवनिंग टाइम है तो हमारे लेफ्ट की तरफ यहाँ पे सन होगा और सभी की शेडो जो है इस तरफ बनेगी, शेडो बनेगी हमारे राइट की तरफ। ठीक है, हमारे राइट साइड। अब इसमें देखिए 4 ऑन ईच साइड इसमें बताया गया है, they, they are sitting arrangement, इसके डिस्क्राइब किया गया नीचे। ठीक है, देखिए पहला पॉइंट है a shadow fell to the left of D, ए की शेडो डी के लेफ्ट में। ठीक है, जैसे कि ये जो पर्सन्स है अगर हम नीचे वाली रो का देखें तो ये लेफ्ट है और इधर राइट। ठीक है, सिमिलरली ये राइट और यहाँ पे लेफ्ट। ठीक है, और ए के रिगार्डिंग यहाँ पे एक और पॉइंट दिया है कि H sat in the north east of A. ठीक है, अगर मैं ए को यहाँ पे प्लेस करता हूँ तो डी के लेफ्ट, डी के, डी के लेफ्ट में इसकी शेडो जो है इधर बनेगी, इसके लेफ्ट में डी के। ठीक है, यहाँ पे सभी का लेफ्ट है, ऊपर वाली रो में सभी का राइट है इस तरफ। ठीक है, मतलब सब उनके राइट में।
आगे इसमें देखिए C is sat between A and B, C A और बी के बीच में है तो ये बी बन गया और ये सी, और ए के रिस्पेक्ट यहाँ पे था कि ए, ए से एच जो है वो नॉर्थ ईस्ट में बन रहा है, तो इस तरह से ये बन रहा है, ठीक है। अगला पॉइंट देखें, E sat between G and F, E जो है जी और एफ के बीच में है। देखिए जी और एफ अगर यहाँ पे होंगे तो ई बीच में आ जाएगा, ठीक है, बट यहाँ पे पॉइंट दिया है कि G didn't sit directly opposite to B, G B के ऑपोजिट नहीं आएगा तो ए के ऑपोजिट तो बन सकता है, ठीक है, और E didn't sit directly opposite to A, A के ऑपोजिट नहीं बन रहा तो क्या बनेगा, देखिए यहाँ पे जी किसके बीच में है, ई किसके बीच में है, जी और एफ के बीच में, तो ये अरेंजमेंट, ये अरेंजमेंट हमारे पास सामने निकल के आता है। अगर डी और जी स्वैप करते हैं उनके प्लेसेस को, ठीक है, then in which direction is G with finally sitting with respect to C. अगर जी और डी एक दूसरे के साथ स्वैप कर लेते हैं, ठीक है, तो हमें देखिए यहाँ पे जी उठ के डी की जगह आया और डी उठ के जी की जगह चला गया, ठीक है। अब इसको आप ऐसे कर लो, इस तरह से इनको रिमूव कर दो, जी की जगह डी और डी की जगह जी, ठीक है। अब इसमें क्या बोला गया कि सी के विद रिस्पेक्ट ये जो जी है ये कहाँ पे बैठा है, ठीक है, जी की पोजीशन तो कहाँ पे आ रही है, सेकंड टू द राइट, तो सेकंड टू द राइट, या देखिए यहाँ पे ऐसे नहीं है कि इसमें क्योंकि डायरेक्शन ही पूछी है तो कहाँ पे आ रही है, ये आ रही है इस तरफ। देखिए वेस्ट में सन है तो ईस्ट में क्या होगा, उनकी शेडो, तो इसके विद रिस्पेक्ट कहाँ पे बन रहा है, ईस्ट वाली साइड, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। तो आपने शेडोज को ऐसे समझना है कि जैसे मॉर्निंग टाइम है तो मॉर्निंग टाइम में सन होता है ईस्ट की तरफ और जितनी भी शेडोज बनेगी वो बनेगी वेस्ट वाली साइड, ठीक है। बट जब इवनिंग टाइम में सन होगा वेस्ट की तरफ और जो शेडो जो बनेगी वो बनेगी ईस्ट वाली साइड, ठीक है। अगर मान लीजिए जैसे कि नॉर्थ में कोई पर्सन फेस कर रहा है तो उसके कहाँ पे बनेगी शेडो, उसके बनेगी लेफ्ट साइड, और एक साउथ में फेस कर रहा है, ठीक है, तो उसके कहाँ पे बनेगी, उसके राइट साइड को। सिमिलरली इसमें देखिए एक नॉर्थ में फेस कर रहा है, ये जो रो है ये नॉर्थ फेसिंग है, उसके कहाँ पे बन रही है शेडो, उसके राइट साइड बन रही है, और जो साउथ में होगा उसके कहाँ पे बन रही है, लेफ्ट साइड, मतलब इसके ऑपोजिट, ठीक है। जैसे कि ये क्वेश्चन आपको सामने है, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि in the following sequence of instructions one stands for run, two stands for stop, three stands for go, four stands for sit, five stands for wait. तो यहाँ पे इसमें जो चीजें दी गई हैं, अब हमें क्या बोला गया है कि इस सीक्वेंस को कंटिन्यू करेंगे तो क्या इंस्ट्रक्शन आगे आएगी, नेक्स्ट में यहाँ पे क्या इंस्ट्रक्शन होगी, ठीक है, तो हमें ये बताना है। तो देखिए इसमें सबसे पहले अगर हम ध्यान दें फोर।
Four five four five three four five three one. देखिए ऐसे सेट बन रहा है, four single four five four five three, तीन आगे, आगे चार आगे, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे four five three one two, ठीक है, तो पांच बन रहे, जितनी यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस है वो सभी आ रही हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है, इसके बाद यहाँ पे बन रहा है फोर सिंगल, फिर सॉरी फोर फाइव फोर फाइव, ये दोनों साथ में है। और उसके बाद क्या आ रहा है, four five three four five three, आगे क्या आएगा, देखिए फोर फाइव थ्री के बाद क्या आएगा, फोर फाइव थ्री वन, ठीक है। बट यहाँ पे क्योंकि इसमें रिपीट कर रहा है, इसमें तो हमें मिल रहा था सिंगल सिंगल करके बढ़ रहा था, बट आगे देखिए यहाँ पे सेम चीज रिपीट कर रही है, दो बार रिपीट हो गया तो ये भी रिपीट होगा। और आगे क्या बनेगा, आगे इसमें बनेगा यहाँ पे फोर फाइव थ्री वन, ये चार वाला बनना चाहिए। तो इसमें जो नेक्स्ट बनेगा वो कौन सा बनेगा, वो बनेगा फोर, और फोर की जगह क्या है, फोर करता है स्टैंड सिट के लिए, तो इसमें ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये ये सिंपली आपकी कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड था, ठीक है। आपने उसको देखना है कि सीरीज किस तरह से बढ़ रही है, ओके। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपका सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसा यूजुअली बहुत कम देखने को मिलता है एग्जाम्स में, बट इसमें क्वेश्चन अवेलेबल है। इस क्वेश्चन में यहाँ पे गिवन है if cloud is called white, एक टाइप का कोडिंग है कि क्लाउड की जगह हमें क्या बोलना है, व्हाइट बोलना है, और व्हाइट की जगह हमें क्या बोलना है, रेन, और रेन की जगह हमें क्या बोलना है, ग्रीन, और ग्रीन की जगह क्या बोलेंगे, एयर, ठीक है, और एयर की जगह क्या बोलेंगे, ब्लू, ठीक है, और ब्लू की जगह क्या बोलेंगे, वाटर, ठीक है। अब इसमें बोला गया where will the birds fly, bird जो है फ्लाई किसमें करते हैं, एयर में करते हैं, और एयर को क्या बोलेंगे हम, एयर को बोलेंगे ब्लू। तो क्या आएगा इसका आंसर, ऑप्शन डी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, ये आपका एक जो है मैट्रिक्स है, इसमें हमें फाइंड आउट करना है कि यहाँ पे जो है क्वेश्चन मार्क की जगह नंबर क्या आएगा, ठीक है। तो कभी कभार ऐसा भी क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। आपने इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को अगर आपने अच्छे से करना है तो आपने क्या करना है, नंबर सीरीज को एक बार गो थ्रू कर लें, नंबर सीरीज के बहुत सारे क्वेश्चन आप एक बार कर लें, ठीक है। उसके थ्रू आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा, बेसिक लॉजिक मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे जो 126 है ये बना हुआ है इन तीन नंबर से, 168 इन तीन नंबर से है, उसी तरह से 216 इन तीन नंबर से, ठीक है। देखिए अगर मैं 2 का मल्टीप्लाई 7 से कर दूं और 7 का मल्टीप्लाई 9 से करूं तो देखिए क्या आ रहा है, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का डबल करते हैं तो ये बनता है 126, तो सभी का मल्टीप्लाई। क्या ये चीज़ यहाँ पे भी अवेलेबल है, देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का अगर मल्टीप्लाई एट से करते हैं तो ये बनता है, ठीक है। उसी तरह से ये देखिए इसमें 9 का 4 से मल्टीप्लाई किया 36, अब 216 कैसे बनेगा, अगर मैं इसको फर्दर 6 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 216 बन जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा 6।
ठीक है। तो सिंपली क्या करना, सबसे बेसिक चीज हो है, आपने उसको अप्लाई करके देखना है, सिंपली देखना है, फाइंड आउट करना है कि ये चीज जो सबसे बड़ा नंबर होता है यूजुअली उसको ही हमें फाइंड आउट करना पड़ता है। वो आपका जो है टॉप टू बॉटम भी हो सकता है, लेफ्ट टू राइट भी हो सकता है, ठीक है। इवन आपको इस तरह से भी मिल सकता है कि जो है इसमें इनका रिलेशन मल्टीप्लिकेशन के साथ प्लस में भी इंक्लूड हो, ठीक है, या सभी को हमें सेम सम बनाने में भी इसमें हो सकता है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपके सामने अवेलेबल है, देखिए यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन जो है कैलेंडर टॉपिक से है। तो इसमें बोला गया कि how many Mondays are there in the particular month. Particular month की बात करें तो मंथ में कितने कितने डेज हैं, तीस दिन होते हैं, इकतीस दिन भी होते हैं, ट्वेंटी नाइन भी होते हैं और थर्टी वन सॉरी में ट्वेंटी एट भी होते हैं, ठीक है। तो चार इसमें हमें हमारे पास बन जाती है पोजीशन, ठीक है। और क्या बोला गया, एक पर्टिकुलर ईयर, पर्टिकुलर ईयर की बात करें तो ये ईयर आपका हो, हो सकता है कि एक जो है इसमें बने एक आपका लीप ईयर बन सकता है और ऑर्डिनरी ईयर, ठीक है, लीप ईयर और ऑर्डिनरी ईयर, ठीक है। If the month ends on Wednesday. अब देखिए क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली क्या है, इस क्वेश्चन में एरर है, ठीक है। एरर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ कि क्यों कि क्यों ये क्वेश्चन जो है गलत है। अब देखिए ये मंडे है, मंडे हमें बताना है, मंथ जो है एंड हो रहा है वेंसडे पे। अब आपने ध्यान रखना है कि अगर थर्टी डेज का जो है अगर कैलेंडर है, जैसे कि अगर मान लीजिए मंडे, इस तरह से मैं आपको बताता हूँ, पहला दिन क्या है, फर्स्ट ऑफ the month, ये है वेडनेसडे, ठीक है, ठीक है, मान के चलते हैं ऐसे। तो आपको यही जो है वेडनेसडे कब मिलेगा, plus seven plus seven plus seven करते हुए आप जब इसमें जाओगे तो ये पहला दिन जो होगा ये बनेगा आपका ट्वेंटी नाइन्थ डे, ये सेम बनेगा, ठीक है। और उसी तरह से जो सेकंड डे होगा वो बनेगा थर्टीएथ डे उस मंथ का, ठीक है। अब अगर मान लो यहाँ पे थर्ड डे हुआ तो अगर मंथ जो है आपका थर्टी वन डेज का है तो उसमें क्या होगा, थर्टी फर्स्ट डे होगा। ये जो इसमें डेज होंगे ये सिमिलर होंगे, पहला दिन और उनतीसवां दिन सेम होगा। जैसे मान लीजिए वेंसडे है पहला दिन, उनतीसवें दिन भी क्या होगा, वेडनेसडे। दूसरा दिन और तीसवां दिन ये क्या होगा, सेम होगा। जैसे कि एग्जांपल ये लेते हैं, वेंसडे सेम होगा, और तीसरा दिन और इकतीसवां दिन मंथ का वो सेम होगा, ठीक है।
अब क्योंकि हमारे पास यहाँ पे तीस तीस दिन का जो है ये बन रहा है कि इकतीस दिन का बन रहा है कि ट्वेंटी नाइन डेज का बन रहा है कि ट्वेंटी एट डेज का बन रहा है, ये हमें नहीं पता, तो हम कैसे बता पाएंगे, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर ईयर की बात की है, अब हम इन्होंने ना तो ईयर के बारे में बताया ना ही मंथ के बारे में बताया कि कौन सा मंथ है, तो क्या आएगा इसके लिए जो होगा यहाँ पे कांट बी डिटरमाइंड, ठीक है, इसको हम बता नहीं पाएंगे, ठीक है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे होगी, शायद मैंने यहाँ पे इसको नहीं इसमें इंक्लूड किया होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना क्योंकि इसमें नहीं बता पाएंगे। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन आपका रिलेटेड है कोडिंग कोडिंग डिकोडिंग से। अब देखिए ध्यान से, बीट वर्ड है, बीट वर्ड को लिखा है 25, 22, 26, 27। मैंने जब आपको जो टॉपिक करवाया था, एक मैंने क्लास लगाई थी इसके कोडिंग डिकोडिंग के रिलेटेड, आपको मैंने क्वेश्चंस करवाए थे प्रीवियस पेपर में। तो देखिए यहाँ पे बीट वर्ड है, बीट में अगर हम ध्यान दें, बी का ऑपोजिट होता है वाई। मैंने आपको उसमें ऑपोजिट्स भी बताए थे, ठीक है, इवन मैंने आपको पोजीशन वैल्यू भी बताई थी, तो एक बार आपने उसको गो थ्रू कर लेना, एक बार उसको रिव्यू कर लेना। बी का ऑपोजिट वाई, ई का ऑपोजिट वी, ए का ऑपोजिट जेड और टी का ऑपोजिट जी। देखिए वाई की पोजीशन होती है 25, ठीक है, वी की होती है 22, जेड की होती है 26 और जी की होती है 7। क्या यही चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है? ठीक है, ये चीज़ अवेलेबल है। तो हम क्या करेंगे, रस्ट, रस्ट का भी सिमिलर आएगा, आर का ऑपोजिट I, you का ऑपोजिट एफ, ठीक है, एस का ऑपोजिट एच और टी का ऑपोजिट जी, इनकी पोजीशन वैल्यू, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे बर्स्ट वर्ड है, तो इसका हम करेंगे बी का ऑपोजिट क्या बनेगा, वाई, जो कि कितने पे आता है, 25 पे। 25 आपको चारों जगह मिल रहा है, ठीक है। यू का ऑपोजिट होता है एफ, एफ कितने पे आता है, 6 पे, 6 आपको इसी जगह पे मिल रहा है, मतलब यही इसका आंसर बनेगा, बाकी तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। आर का ऑपोजिट I 9 पे, एस का ऑपोजिट एच 8 पे, टी का ऑपोजिट जी 7 पे, ऑप्शन डी इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए यहाँ पे, if all the digits in the number seven two eight one nine five three four six are arranged in descending order. Descending order का क्या मीनिंग है कि सबसे बड़े से छोटे, मतलब घटते क्रम में, ठीक है। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है इसमें, 9, ठीक है, फिर उसके बाद 8, उसके बाद 7, 6, ठीक है। जैसे कि अगर हम इसको ओरिजिनल नंबर को भी लिख लेते हैं, nine two eight one nine seven two eight one nine five three four six, इसी के सामने लिखना हमने, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, इन नंबर्स को हमने कर दिया, फिर 6 आगे, 6 के बाद 5, 5 के बाद 4, 4 के बाद 3, 3 के बाद 2, 2 के बाद 1।
ठीक है, तो कौन सा ऐसा नंबर है जो कि सेम रह रहा है, इसमें पूछा गया है within number from position how many digits will remain unchanged, कितने डिजिट्स हैं जो कि अपनी सेम जगह पर रह रहे हैं। देखिए यहाँ पे सेवन और नाइन है, टू और एट, एट और सेवन, वन और सिक्स, नाइन और फाइव, फाइव और फोर, थ्री, ये बन रहा है ना, एक सिर्फ एक बन रहा है, बाकी नहीं बन रहे हैं। इसका मीनिंग आएगा only one, that is option A. ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन है। देखिए मैंने आपको लास्ट क्लास में भी ये बताया था कि ये जो क्वेश्चन है आपका वेन डायग्राम से रिलेटेड है। वेन डायग्राम क्या है कि हमें उसमें हो सकता है कि कुछ वर्ड्स दे दिए जाएं, उनका रिलेशन बताया हो, ठीक है, उनका रिलेशन पूछा हो, ठीक है। सेकंड आपको इस फॉर्म में भी देखने को मिल सकता है, जैसे कि इसमें बोला गया है कि which number is in square, square, ellipse and triangle, square, ellipse and triangle. Ellipse बना ये सर्कल, ठीक है, स्क्वायर बन गया ये, और ट्राइंगल ये बन गया। इन तीनों में कॉमन जो बन रहा है वो बन रहा है सेवन, ठीक है, तो सेवन हमें मिल रहा है ऑप्शन सी में, ठीक है। जैसे कि अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका सीरीज से रिलेटेड है। मैंने आपको बताया था कि जो अल्फाबेट्स है उनकी पोजीशन को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर आप उनको गो थ्रू नहीं करेंगे तो आपके बहुत सारे ऐसे जो है क्वेश्चंस हैं जो कि आप नहीं अटेम्प्ट कर पाओगे, अच्छे से नहीं कर पाओगे, या आपको टाइम लगेगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में बोला गया है कि नाइन्थ टर्म हमें बतानी है, नाइन्थ, ठीक है। क्या बताया गया यहाँ पे, देखिए Z Y, Z Y W, X W U, V U S, T S Q. तो देखिए इसमें से टर्म कौन से बनेंगे। पहले आ गया ये 25 पे, चलिए अगर इसको ना लिखें, अब नंबर से आपको ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग में 25, 23, 21, 19, फिर क्या बनेगा 19 के बाद 17, फिर बनेगा 15, 13, 11, 9, ठीक है। तो देखिए इसमें नाइन्थ टर्म बतानी है हमने, ये कौन सी टर्म है, first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine. तो नाइन पे क्या आएगा, सेंटर में जो होगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा आई, ठीक है। तो सेंटर में आई जो बन रहा है ये बन रहा है, देखिए आई हमें कहाँ पे मिल रहा है, आई मिल रहा है हमें बी ऑप्शन में, ठीक है। ये आगे पीछे हो चुकी है ऑप्शन। तो इसमें देखिए नाइन, ओके। फिर देखिए इसमें क्या, इसमें सीक्वेंस बन रहा है कि ये जो Z से जस्ट पहले वाला, मतलब क्या होगा, जो ये यहाँ पे आई है इसका आप लेके चले कि इसके जस्ट जो है इसके जस्ट बाद कौन सा बनता है, J, ठीक है। और इसके Y से अगर W की पोजीशन देखें तो क्या आ रहा है, इसमें माइनस टू बन रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, यहाँ पे माइनस टू करके क्या बनेगा, G। तो जे आई जी जो होगा आपका ऑप्शन इसमें कौन सी बन रही है, ये बी ऑप्शन बन रही है, ठीक है। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, ये सीरीज के रिलेटेड है।
अब देखिए जैसे कि ये क्वेश्चन है, ये मैंने तीन क्वेश्चंस को इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। ये क्वेश्चन में गिवन है इसमें कि three eight six seven five two nine six one five seven three eight three nine, ठीक है। एक जो टॉपिक आता है लॉजिकल अल्फ़ाबेट, इससे रिलेटेड है, बट यहाँ पे आपको ऐसा कोई ध्यान देने वाली बात नहीं। हमें क्या करना है, बस इसको इसमें जो भी ऑपरेशन इसमें बोला गया उसको लगाना है। जैसे कि if in each number the second and third digit are interchanged, second और थर्ड डिजिट को इंटरचेंज करो। जैसे कि इसमें अगर सेकंड और थर्ड डिजिट को इंटरचेंज करेंगे तो क्या आएगा, three sixty eight, seven twenty five, nine one six, five thirty seven और एट नाइन्टी थ्री, ठीक है। हमें क्या बताना है, what will be the sum of first and third digit of largest number. Largest number कौन सा है इसमें, लार्जेस्ट नंबर यही है। फर्स्ट और थर्ड नंबर का जो है सम देखो इसमें, फर्स्ट और थर्ड नंबर का नौ और छः कितने हो गए, पंद्रह, तो पंद्रह इसमें ऑप्शन सी बन रहा है, ठीक है। ये इसका आंसर है। सिंपली क्या करना है, जो आपको कहा गया है उसी को फॉलो करना है, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, if the if in each number unit and hundred place digit are interchange, unit place पे कौन सा आता है, देखिए जैसे कि थ्री एट सिक्स की बात करें तो यूनिट प्लेस पे बनता है ये सिक्स और हंड्रेड प्लेस पे है थ्री, इनको इंटरचेंज करें तो सिक्स एटी थ्री ये बनेगा। सेंटर में लेटर्स को चेंज नहीं करेंगे, टू फिफ्टी सेवन बनेगा और नेक्स्ट है वन सिक्सटी नाइन बनेगा, थ्री सेवेंटी फाइव और नाइन थर्टी एट, ये इसमें बन रहे हैं, ठीक है। हमें क्या बताना है इसमें से कि इनको इंटरचेंज करने पे लोअर लोएस्ट नंबर कौन सा फॉर्म हो रहा है, तो लोएस्ट नंबर कौन सा हो रहा है, ये 169 किस से नंबर से बन रहा है, किस नंबर से, तो ये 961 जो कि यहाँ पे ऑलरेडी इसमें दिया हुआ है, तो इससे बन रहा है 169, ठीक है। कई बार क्या होता है इसमें पेरेंट नंबर ही दिया होगा, ठीक है। अब देखिए the number at unit place of sum of numbers at unit places given five numbers, तो क्या करना है हमें, इसमें नंबर क्या आएगा सम करके यूनिट प्लेस पे, तो देखिए छः, छः और दो आठ, आठ और एक नौ, नौ और तीन बारह, बारह और नौ कितने हो गए इक्कीस, इक्कीस का मतलब है यूनिट प्लेस पे कौन सा है वन, तो इसका आंसर आएगा वन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, यहाँ पे एजुकेशन वर्ड है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपको क्या करना है, इसको क्वेश्चन को ध्यान से समझना है। इसमें एजुकेशन वर्ड में बोला है कि कितने ऐसे पेयर्स ऑफ लेटर हैं इस वर्ड में जिनके बीच में उतने ही लेटर्स हैं जितने की इंग्लिश अल्फ़ाबेट में। कहने का मतलब है जैसे कि ये A B C D E ये मैंने लिखा, ठीक है। अब देखिए ए और बी में कोई भी लेटर नहीं होता, बट ए और सी में एक लेटर होता है, ए और डी में एक दो लेटर होते हैं, ए और ई में देखें तो तीन लेटर। बट हम वहाँ पे ऐसा थोड़े ना याद रखेंगे कि इसमें इतने लेटर हैं, इसमें इतने लेटर हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इस एग्जाम्पल को समझना है। एग्जाम्पल ये है एक्स्ट्रा ये वर्ड है, ठीक है। इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे गिवन है, इस अगर ध्यान दें, ए से जब मैं ई तक काउंट करूंगा तो क्या आता है, जैसे A B C D E, A से ई वहीं पे है जहां पे होना चाहिए। इसमें देखिए A B C D E, A से ई भी वहीं पे बना है जहां पे होना चाहिए, तो उसका मीनिंग है कि ये पेयर बन गया, ठीक है। इसी तरह से हमें इसमें फाइंड आउट करना है। जब सीरीज बोला हो तो आपने क्या करना है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों को काउंट करना है। बट अगर आपको ऑर्डर बोला जाए तो उसका मीनिंग है ओनली फॉरवर्ड, ठीक है, सिर्फ फॉरवर्ड ही उसमें इंक्लूड करने हैं। जैसे कि यहाँ पे इस क्वेश्चन में देखिए एजुकेशन वर्ड है, तो आपको मैं इसको लिख के बताता हूँ। यहाँ पे देखिए एक तो बनेगा इसमें डी और ई का पेयर, ठीक है, डी से ई साथ में होते हैं। फिर देखिए इसमें ए से काउंट करेंगे तो ए बी सी डी, तो ये भी एक पेयर बना। फिर उसके बाद देखिए ए से ई का भी एक पेयर बनेगा, A B C D E. उसी तरह से देखिए यहाँ पे एन और ओ का भी पेयर बनेगा, ठीक है। तो कितने पेयर बने इसमें, इसमें बनते हैं एक, दो, तीन और चार पेयर। चार पेयर इसमें बने तो ऑप्शन ए इसका आंसर बनेगा, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। एक बार गो थ्रू जरूर कर ले क्वेश्चंस को, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, ये भी आपको कोडिंग के ऊपर है। अब देखिए इसमें क्या आपको क्या करना है, अपनी कॉमन सेंस का यूज करना है। इसमें सिंपली बोला गया है कि एक बैट वर्ड है, जैसे कि उसमें क्या है, सिर्फ एक ही वॉवल है, ठीक है, सिर्फ एक वॉवल है, तो इन सभी लेटर्स को क्या करेंगे, एक एक करके आगे हम बढ़ा देंगे। जैसे बी के बाद क्या आता है, सी, ए के बाद बी, टी के बाद यू, ठीक है। वैसे ही आपको दिया गया है यहाँ पे लोई वर्ड, ठीक है। तो लोई वर्ड जो है इसको अगर हम इसमें यूज करें तो उसमें कितने वॉवल्स हैं, इसमें है चार, एक दो तीन चार, चार वॉवल हैं। और चार वॉवल से हमें क्या बताना है इसमें कि इसका जो है अरेंजमेंट क्या बनेगा। तो देखिए यहाँ पे L O U I E, इसमें क्या बन रहा है, देखिए क्योंकि चार वॉवल है तो इसमें क्या करेंगे, एल में चार ऐड कर देंगे, बारह में चार ऐड कर दो सोलह, ठीक है। इसमें ओ में पंद्रह में चार ऐड करो उन्नीस, उन्नीस पे आता है एस, इक्कीस में चार ऐड करो क्या आएगा पच्चीस, पच्चीस पे आएगा वाई, ठीक है। और आई में जो है चार ऐड करो, नाइन में चार ऐड करो थर्टीन, ये एम बन गया। और ई में अगर आप चार ऐड करते हैं तो क्या आएगा, ई में जो चार ऐड करेंगे तो आई आएगा, ठीक है। ई पाँच पे है, आई नौ पे। अब इसमें क्योंकि एक ही लेटर है ठीक है। एक जो है वॉवल है, तो इसका मतलब मीनिंग है कि हमें क्या करना है, इसमें प्लस वन करना है। यहाँ पे हमने किया था प्लस फोर, इसमें नेक्स्ट करेंगे हम प्लस वन, तो प्लस वन के करके क्या आएगा, पी के बाद आएगा क्यू, एस के बाद टी, वाई के बाद जेड, एम के बाद एन और आई के बाद जे। अब देखिए क्योंकि यहाँ पे कुछ भी ऐसा कोई भी लेटर नहीं है, इसमें बोला गया था कि इस कोड को, इस पहले हमने कोड किया और रिजल्टेंट को बार बार से कोड करना और कितनी बार कोड करना है, टेन टाइम्स कोड करना। अब ऐसा नहीं था कि हम इसको जो है इस तरह से करते हैं, पहले हमें हमने क्या किया, चार वॉवल का यूज़ करके इसको बनाया, फिर हमारे पास जितने वॉवल है उसका यूज़ करके हमने नेक्स्ट बनाया, ठीक है। तो ये बना, तो Q T Z N Z, तो इसके नेक्स्ट तो हम नहीं बढ़ पाएंगे, तो हमारे पास फाइनल जो रिजल्टेंट आएगा वो बनेगा Q T Z N J, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इस क्वेश्चन में कोडिंग स्कीम में देखिए इसी तरह का क्वेश्चन है ये, इसमें बोला गया है, यहाँ पे अगर हम ध्यान दें, जैसे कि ये एग्जाम्पल है, फेल वर्ड है, फेल वर्ड में क्या करना है, क्योंकि दो एल है तो उसमें हमने एक ही कंसिडर करना है इसको, और क्या करना है, इसको जो कोड किया गया वो 360 कोड किया है। 360 कैसे कैसे किया होगा, देखिए जैसे एफ ई एल इनका यूज करें, एफ आता है सिक्स पे, ई आता है फाइव पे और एल आता है ट्वेल्व पे। अगर मैं इनको मल्टीप्लाई करूंगा देखिए तो क्या है, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी का सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्सटी बनता है, तो ये इसका आंसर बनता है, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें जो वर्ड यहाँ पे दिया गया कि which of these words would have the largest code, किसका सबसे लार्जेस्ट कोड होगा, तो देखिए अकेशिया की अगर हम बात करें तो इसमें ए सी और आई ही मिलते हैं, तो नौ का किसे तीन से गुना और तीन का किसे एक से गुना, नौ तीन सत्ताईस, ये सत्ताईस बनेगा। बेस की अगर हम बात करें तो उसमें क्या है, नाइनटीन वन और टू, तो nineteen into one into two तो क्या आएगा, इसमें थर्टी एट आएगा, ठीक है। बट अगर इसकी ध्यान, इस पे ध्यान दें तो उसमें क्या है, एक मिलता है हमें नाइनटीन, एक मिलता है एट, एक मिलता है ट्वेंटी फाइव। ऑब्वियसली इसी का सबसे ज़्यादा कोड होगा क्योंकि बड़ा है, ठीक है। और इस पे ध्यान दें, देखिए ये डी आ गया, ए आ गया और वाई आ गया। देखिए पच्चीस गुना एक गुना चार तो क्या है सौ, तो इसका आंसर बनता है सौ। बट यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो कोड बनेगा वो बनेगा शाई वर्ड का, ठीक है, क्योंकि इसमें बड़े नंबर्स हैं, ओके। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन। I hope आपने क्वेश्चन को अच्छे से गो थ्रू कर लिया होगा। And that is all for now. Thank you so much.